ओड़ी सामें बड़ी संख्या में हमारा आदिवासी समाज रहता है लेकिन सालों साल तक सरकारे चलाने वालों ने आदिवासियों को सिर्फ और सिरफ बोट बैंक बना कर रखा मोदी ने तो अपने आदिवासी भाई बेहनों के बीच दसकों तक काम किया है मैं उनके सुखदिक से परिचित हूँ इसलिए आज हमारी सरकार आदिवासी कल्यान को भी सर्वोच प्रात्फिक्ता देती है बीते दस वर्सों में जन जातिय कल्यान के लिए बजेट को हमने कई गुना बढ़ाया है ये भाजपाई है जिसने ओडिशा की सम्मानित बेटी आदिवासी समाज की प्रतिनिदी आदरनिय द्रवपदी मुर्मुची को देश का राष्पती बनाया है अभी तीन दिन पहले जब उन्होंने संसत को सम्मुदित किया तो पुरी दुनिया उनके एक एक शब्द को ध्यान से सुन रही थे लेकिन ओडिशा के मेरे भाईयों और बहनों आपको याद रखना है ये कॉंग्रेस और उसके सहियोगी दल है जिनोंने द्रवपदी मुर्मुची के खिलाफ पूरी ताकट लगा दी थी और वो द्रवपदी जी का अपमान था ऐसा नहीं समग्र देश के आदिवासी समाज का अपमान था वो द्रवपदी जी का अपमान नहीं ये मेरे प्यारे उडिशा का भी अपमान था साथियों आज भाजपा सरकार राष्ट निर्माण में आदिवासियों के योगदान को निरंतर आगे ला रहा है देश भर में आदिवासि स्वतंतरता सेनानियों के मुजियम बनाए जा रहा है आदिवासि जनजातियों में भी जो सब से पिछ़ली जनजातियां है जिने PBTG कहते हैं, उनकी भी पहली बार किसी ने सूध ली है, तो वो भाजपा सरकार है, इन जनजात्यों के लिए पहली बार हजारो करोड रुपिय की PM जन्मन योजना बनाई गई, इसका सबसे अधिक फाइदा, ओडिसा के करीब सत्रा सो कबीलों के लाखो साथियों को होने वाला, इससे इन बस्तियों में अच्छे घर बनेंगे, सडके पहुँचेगी, पानी पहुँचेगा, रोजगार के साधन बनेंगे, इस खेत्र के, देवगड के जो पावडी भुया बहन भाई हैं, उन्हें भी जन्मन अभियान से बहुत मदद मिलने जा रही हैं। साथियों, भाजपा सरकार, गरीबों का कल्यान करने वाली सरकार हैं। गरीबों की चिंता को कम करने वाली सरकार हैं। हम आज गरीब को मुप्त लाज और मुप्त राशन की सुविदा दे रहें। ओडिशा के सबा तीन करोड साथियों को आने वाले पांच वर्थ तक राशन की चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपके घर भोजन बनता रहें। इसकी गारंटी मोदी ने दी है। मोदी ने एक और काम भी किया है। ओडिशा के जो साथि काम के लिए दूसरे राज्यों में गए हैं। उनके परिशानी को भी समझा है। और मेरे गुजरात में तो बहुत बड़ी सादाद में मेरे उडिया भाई बहन रहते हैं। गुजरात के विकास में मेरे उडिया भाई बहन गुजरात में बहुत बड़ा योगदान दे रहे हैं। और इसलिए मैं उनके जीवन को बार रहने के कारण जो आवशकता है होती है। इनको भली बात ही जानता हूँ। पहले उन्हें दूसरे राज्यों में सरकारी रोशन नहीं मिल पाता था। ये बना रोशन राशनकाड दूसरे राज्यों में नहीं चलता था। मोदी एक देश एक राशनकाड योजना लेकर आया। आज उडिसा का कोई भी साधी देश के किसी भी राज्य में मुप्त राशन का लाब ले सकता है। मेरे परिवार जनों बीजेपी की केंद्र सरकार की एक बहुत बड़ी पैचान नए भारत के निर्माण की रही है। पको जो में भी बुलन तुनाइप